Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप में से कुछ लोग जानते होंगे कि मैं अभी न्यू मदर बनी हूँ और मेरा अभी firstbaby कान्हा हुआ है, जो कि ऑलमोस्ट अब सेवन मंथ्स का हो चुका है। तो कान्हा के कंसीव होने से अभी तक सेवन मंथ्स तक, क्योंकि कान्हा एक प्रीमेच्योर बेबी भी है, तो हमारे साथ बहुत ज़्यादा चैलेंजेस भी आए। तो इस दौरान हमें फील हुआ कि कुछ चीज़ों को तो हमने बहुत अच्छे से डील किया, पर वहीं कुछ चीज़ें ऐसे भी थी जो हम थोड़ा और अच्छे से प्लान करते तो हमारा पेरेंटहुड जो है वो और एक अच्छा हो सकता था। तो मेरे यही एक्सपीरियंसेस को मैं कंबाइन करके आज आपके लिए एक वीडियो लाई हूँ, जो कि जो पेरेंट्स अपना firstbaby plan करने की सोच रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल हो सकती है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई पॉइंट मिस मत करिएगा। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट पॉइंट है कि हस्बैंड एंड वाइफ को दोनों को मेंटली प्रिपेयर होना होगा टू हैव अ बेबी। अगर आप दोनों में से एक भी मेंटली प्रिपेयर नहीं है ना, तो आप दोनों के बहुत डिस्प्यूट होने वाले हैं। ये मैं अपने एक्सपीरियंसेस से बता रही हूँ, क्योंकि अगर शादी होना टेन परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेके आता है, तो वहीं एक बेबी होना हंड्रेड परसेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेके आता है अपने साथ। तो अगर आपकी कोई ट्रिप प्लान है या आपको लगता है कि अभी मुझे अपने पार्टनर के साथ यहाँ घूमना रह गया है या ये चीज़ इंजॉय करनी रह गई है, तो उसे कर लीजिए और तभी Baby plan कीजिए, क्योंकि बेबी आने के बाद ना दो साल तक आप लोग इतने बिजी हो जाएंगे कि कहीं नहीं जा सकते, सिर्फ बेबी और घर। एंड फ्रेंड्स, सेकेंड पॉइंट है कि आपको फाइनेंशियली स्टेबल होना है Baby plan करने से पहले। अब जैसे कि मेरी प्रेगनेंसी जो थी ना, वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड थी शुरू से ही, उसमें बहुत इंजेक्शंस और डेली अल्ट्रासाउंड्स, इन सब के चार्जेस, ऊपर से कान्हा जो था वो सेवेंथ मंथ में हो गया था c-section से, तो c-section के चार्जेस, उसके बाद प्रीमेच्योर बेबी हुआ तो उसको दो महीने एनआईसीयू में रखने का खर्चा। तो आप सोच सकते हैं कि पूरी प्रेगनेंसी जो थी और दो महीने एनआईसीयू एक अच्छे हॉस्पिटल में बेबी को रखने का कितना खर्चा हुआ होगा। तो अगर हम वो सब प्लान नहीं करते तो शायद हमें फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा दिक्कत आती। तो फ्रेंड्स, आपको भी ना Baby plan करने से पहले फाइनेंशियली स्टेबल होना पड़ेगा, क्योंकि आजकल इमोशनली सपोर्ट करने तो हर कोई आ जाता है, पर फाइनेंशियली बहुत ही कम लोग मिलेंगे जो सपोर्ट करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट, आपको ऐसी हेल्थ पॉलिसी लेनी है जिसमें आपकी वाइफ की प्रेगनेंसी जो है वो कवर्ड हो। तो फ्रेंड्स, थर्ड पॉइंट है जो कि मैक्सिमम फीमेल्स ना इग्नोर करती हैं, उनका फिजिकली फिट होना कंसीव करने के लिए है। अब कंसीव करना और एक बेबी डिलीवर करना, ये एक नाइन मंथ्स का लॉन्ग प्रोसेस है।
जिसमें ना बहुत ही ज़्यादा फिज़िकली फिट होना होता है एक फ़ीमेल को, क्योंकि उनके अंदर एक लाइफ पल रही होती है, एक लाइफ ग्रो करती है। अब आप सपोज़ करिए कि आपको किसी गेम में जाना है तो उसके लिए आप पहले से प्रिपेयर करते हैं अपनी बॉडी को फिज़िकली। ऐसे ही जब हम बेबी बेबी डिलीवर करते हैं ना, तो हमारी बॉडी को पहले से फिज़िकली फिट होना होगा ताकि हमारी प्रेगनेंसी जो है वो थ्रू आउट स्मूथ चले। अब इसके लिए ना अगर आप सोच रहे हैं कंसीव करने की, तो पहले आप एक अच्छी गायनैक से सजेशन लें, उन्हें वो गायनैक जो है आपके कुछ टेस्ट करेंगी और आपकी बॉडी में अगर कोई प्रोटीन या विटामिन डेफिशिएंसी है तो आपको उसी अकॉर्डिंग सप्लीमेंट्स देंगी और फॉलिक एसिड स्टार्ट करेंगी, जिससे कि आपकी प्रेगनेंसी जो है ना वो हेल्दी चलेगी। तो फोर्थ पॉइंट है अपने लिए एक अच्छी गायनैक चूज़ करना। अब इन नौ महीनों में आपको ना अपनी गायनैक की ही सारी मेडिकेशंस, एडवाइस, डाइट्स, एक्सरसाइजेस सब कुछ फॉलो करना है। मैं ये नहीं कह रही कि गायनैक अच्छी नहीं है, ये सारी गायनैक अपने पेशेंट्स के लिए बेस्ट देती हैं, बट हर किसी के बेस्ट का लेवल जो होता है ना वो अलग-अलग हो सकता है। इसके लिए आप इंटरनेट की हेल्प ले सकते हैं। आजकल मैक्सिमम डॉक्टर्स का फीडबैक, रिव्यूज़ अवेलेबल होता है, जिनकी हेल्प से आप चूज़ कर सकते हैं कि आपको कौन सी गायनैक फिर जाना है, या फिर आपके नोन में किसी ने अच्छी गायनैक से ट्रीटमेंट लिया होगा तो आप उनसे भी सलाह ले सकते हैं। और हाँ, एक और बात का आपको ध्यान रखना है, अगर पॉसिबल हो तो आपको ऐसी गायनैक चूज़ करनी है जो कि आपके घर के पास हो और फ़ोन पर आपके साथ अवेलेबल रहे, क्योंकि मेरे केस में ऐसा ही हुआ था, मुझे पूरे सेवन मंथ्स तक ब्लीडिंग चलती आई थी और सेवन मंथ्स में दो बार ऐसा हुआ कि बहुत ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग हो गई। अगर मेरी गायनैक बहुत पास नहीं होती ना तो कुछ सीरियस कंडीशन भी हो सकती थी। तो इससे मुझे बहुत हेल्प मिली थी कि मेरी गायनैक जो थी वो मेरे पास थी घर के। फिफ्थ पॉइंट है अपनी कुछ हैबिट्स को अवॉइड करना, लाइक स्मोकिंग, ड्रिंकिंग। अब मैं इस पे कमेंट तो नहीं कर रही कि ये चीज़ें अच्छी हैं या नहीं, पर अगर आप कंसीव करना चाह रहे हैं तो उसके टू थ्री मंथ्स पहले से एंड बेबी डिलीवर होने के सिक्स मंथ्स तक आपको इन हैबिट्स को अवॉइड करना है, क्योंकि कुछ केसेस में देखा गया है जिन फीमेल्स ने अपनी इन हैबिट्स को कंटिन्यू रखा प्रेगनेंसी के दौरान, उनका या तो मिसकैरेज हो गया, बेबी के अंदर कोई एबनॉर्मलिटी आ गई, या फिर उनका फीड जो है वो प्रॉपरली डेवलप नहीं हो पाया। मैं डिलीवरी के सिक्स मंथ्स बाद तक के लिए इन चीज़ों को अवॉइड करने के लिए इसलिए कह रही हूँ क्योंकि सिक्स मंथ तक मदर का मिल्क ही बेबी के लिए सबसे अच्छा माना जाता है।
इसलिए आप जैसा खाएंगे वैसा ही आपका फीड जो है, मिल्क जो है वो फॉर्म होगा। तो हम अपने बेबी की हेल्थ के लिए at least six to nine months तो इन चीज़ों को अवॉइड कर ही सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मेरी एक छोटी सी कोशिश थी उन कपल्स की हेल्प करने के लिए जो अपना firstbaby plan कर रहे हैं, ताकि उनकी पेरेंटिंग जो है वो थोड़ी बेहतर हो पाए। और अगर आपके फ्रेंड्स या फैमिली में कोई बेबी प्लान कर रहे हैं तो आप उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। ऐसी और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye friends.